पत्ता गुबी और स्वीटकॉन की टेस्टी सबची बनाने के लिए मैंने या पत्ता गुबी और स्वीटकॉन को साफ करके अच्छी तरह से धूर लिया है अब चित्ता पत्ता को भी ले उसका आदा सुईट खौन ले, साथी कड़ी पत्ता, अद्रग, टमाटर और दो हरी मिलची के लिए, कड़ाई रखेंगे गरम होने के लिए, गरम होते ही, आदा चमच तेल डालेंगे, एक चोथाई चमच राई, एक चोथाई चमच चीरा, छि अब हरी महची, मिलची और मसाले आप अपने स्वाद के मसाल कम जादा कर सकते हैं, अब एक टमाटर खाटके रखा था मैंने वो डालिया है, मिला लेंगे, पत्ता गोभी और स्वीट कॉन की सब्जी का कॉंबिनेशन बहुत ही अच्छा है, इसका इसकी सब्जी बहुत टे का सीजन है, तो उसकी सब्जी इस तरह से बना कर जरूर खाईए, दो मिनिट पका लेने के बाद फिल से मिला लेंगे, अब इसमें स्वाद के अनुसार नमा, हल्दी, और ये होममेड सब्जी मसाला डाल रियो में आदी चमच, मिला कर आप बंद कर लेंगे, और हमारी सब् ये हमारी टेस्टी सब्जी बंद कर तयार है, ये सिंपल सब्जी बनाने में तो आसाथ, साथी खाने में और सेहत में बहुत ही अच्छी है, धन्यवाद,